नमस्कार, जय श्री महाकाल। मैं पंडित शेष नारायण आचार्य आप सभी को एक विशेष जानकारी देने जा रहा हूं। यदि आप नया व्यापार शुरू करते हैं, नया व्यापार करने में आप तीन चीज़ का ध्यान रखना बड़ा ज़रूरी है। पहला तो ये है जो आप देखिए आपका ग्रह और आपका बात दिशा दोनों एक साथ मेल खा रहा है कि नहीं खा रहा है। यदि आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो इसका विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है। यदि मार्केटिंग करते हैं आप तब भी आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। यदि आप ट्रेडिंग करते हैं तब भी इस बात का ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र कहता है जो लोग नया व्यापार शुरू करते हैं, नया व्यापार शुरू करते हुए आप बैठने की जगह आपका दिशा सूट करता है, आपका ग्रह अनुकूल है, तो उस व्यापार का आयु लंबी हो सकता है और प्रॉफिटेबल हो सकता है। यदि इन तीनों में कोई कमी होगा तो उसकी आयु यदि लंबी नहीं होगी तो आपको घाटे के मुंह में जाना पड़ेगा, आप कर्जदार हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है, यदि आप एस नाम का व्यक्ति हैं, आप आर नाम का व्यक्ति हैं, आप एम नाम का व्यक्ति हैं, तो आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। जो नया व्यापार आप शुरू करने जा रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखने की ज़रूरत है जो आप हमेशा पश्चिम और उत्तर दिशा वाला ज़्यादा से ज़्यादा फेस वाला आप फैक्ट्री ऑफिस जो भी लें उसको आप चॉइस करें। और जब आप बैठें तो नॉर्थ ईस्ट में फेस करके आप बैठें। और जब मैन्युफैक्चरिंग कोई कर रहे हैं तो आपको साउथ साइड में ज़्यादा से ज़्यादा सामान का प्रयोग करते हुए और आप नॉर्थ और जा कर के नॉर्थ साइड में सब वस्तु को निकालें तो उसका बेनिफिट अच्छा खासा मिल सकता है। यदि आप ट्रेडिंग करते हैं या मार्केटिंग करते हैं तो सारा सामान साउथ में रखें और फिनिश माल नॉर्थ में रख करके फिर आप बेचते हैं तो अच्छा खासा आपको लाभ दिखाई देता है। क्योंकि ये शास्त्र मानता है जो इसमें वास्तु दोष नहीं लगता, इसमें ग्रह दोष नहीं लगता, और जो व्यापार आप कर रहे हैं उसकी आयु लंबी होगी, साथ में प्रॉफिट अच्छा खासा देगा। यदि आप इसमें ऐसे प्रयोग करते हैं, जब आप जब व्यापार शुरू करते हैं तो सबसे पहले गणेश लक्ष्मी के नाम या जो आपके इष्ट गुरु जिस धर्म को मानते हैं उनको पहले पार्टी बनाना चाहिए। साथ ही अपने गुरु इत्यादि पितरों को नमन करते हुए और अपने मार्केट में काम शुरू कर देना चाहिए। आप यदि कुछ सोचते हैं तो हमेशा पुष्य नक्षत्र में कोई काम शुरू करते हैं उसकी आयु कम से कम तीस साल होती है।
यदि आप मूल नक्षत्र में शुरू करते हैं उसकी आयु 20 साल होती है। यदि आप रोहिणी नक्षत्र में करते हैं तो उसकी आयु 7 साल होती है। तो ऐसे में यदि इस नक्षत्र को तलाश करें तो अच्छा खासा आपको लाभ मिल सकता है। इस दिन शुरू करें जिस दिन पुष्य नक्षत्र हो, रविवार हो। यदि ऐसा कोई बौद्धिक व्यापार करते हैं तो अच्छा खासा लाभ हो सकता है। जब रविवार हो और पुष्य नक्षत्र हो तो ऐसे स्थिति में यदि कोई व्यापार करते हैं फेम वाला या मैन्युफैक्चरिंग वाला, तो उसकी लंबी आयु लंबा हो सकता है और अच्छा खासा लाभ मिल सकता है। खाली पुष्य नक्षत्र हो तब भी आपको अच्छा खासा लाभ मिल सकता है। पुष्य नक्षत्र यदि मंगलवार का हो तो आपको कोई आपको लोहा संबंधी काम करते तो अच्छा खासा मैन्युफैक्चरिंग या ट्रेडिंग मार्केटिंग करते अच्छा खासा लाभ दिखाई देता है। पुष्य नक्षत्र यदि शुक्रवार को हो, उस दिन यदि आप काम शुरू करते हैं खाने का वस्तु है का, तो अच्छा खासा लाभ मिल सकता है। यदि वो सोमवार को पड़ता हो तो वस्त्र संबंधी काम करते हैं तो अच्छा खासा लाभ दिखाई देता है। ये यदि आप सारी चीज़ का ध्यान रखते हैं अच्छा खासा आप लाभ कमा सकते हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हैं, अपने व्यापार की आयु बढ़ा सकते हैं। ये वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना ना भूलें। ओम शांति।